तो दोस्तों, आज हम आपके लिए सिर्फ चार कप दूध से बिना मिल्क पाउडर और बिना खोए से हलवाई जैसी सुपर सॉफ्ट और बिल्कुल मक्खन की तरह मावा बर्फ़ी की रेसिपी लेकर आए हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है चार कप दूध। दोस्तों, यहाँ पर मैंने भैंस का दूध लिया है और घर में जो गर्म किया हुआ दूध था ना वही लिया है, लेकिन इसके मलाई के साथ ही लेना है, मलाई अलग नहीं करनी है वरना बहुत ही कम आपकी बर्फ़ी बनेगी। और यहाँ पर हमने जो गर्म किया हुआ दूध लिया है ना, उसके वजह से कभी-कभी बर्फ़ी में दाने पड़ जाते हैं, तो वो दाने ना पड़े इसके लिए आपको वन टेबल स्पून कॉर्न स्टार्च या कॉर्नफ्लोर दोनों में से कोई एक चीज़ डालना है। अच्छे से मिक्स करना है और फिर आपको गैस ऑन करके इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। यहाँ पर हमने शक्कर अभी नहीं डाली है, शक्कर आपको लास्ट में डालनी है क्योंकि शुगर कैरमलाइज होती है ना, तो उससे आपका जो खोया है या फिर जो बर्फ़ी है उसका कलर बहुत ही ज़्यादा क्रीमिश आ जाता है, जिससे वो दिखने में अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पर हमने लगभग पंद्रह से बीस मिनट इसे लगातार चलाते हुए पकाया है ताकि इसमें लच्छे ना पड़े, इसमें दाने ना पड़े। और इन केस ऐसा हो जाता है तो आप दूध को थोड़ा सा ठंडा करके मिक्सर में चला लें, जिससे ये दूध फिर से क्रीमी हो जाएगा। अब दोस्तों इसे हमें गाढ़ा होने तक पकाना है और जैसे जैसे ये गाढ़ा होगा ना, देखिए दूध में बड़े-बड़े बबल्स आने लगते हैं। तो यहाँ पर हमने चार कप दूध लिया है, मतलब एक लीटर दूध लिया है और इसे गाढ़ा होने में लगभग बीस से पच्चीस मिनट लगे हैं और फिर ये बिल्कुल मावा इसका बन जाएगा। लेकिन दोस्तों जैसे ये थोड़ा गाढ़ा होगा ना, हमें इसमें डालना है शक्कर। शक्कर लास्ट में ही डालेंगे, मैंने आपको पहले ही बताया। शक्कर हमने यहाँ पर थ्री टेबल स्पून डाली है, ज़्यादा नहीं डालनी है क्योंकि जो मावा बर्फ़ी होती है ना वो ज़्यादा मीठी पसंद नहीं आती है और दूध जैसे ही गाढ़ा होता है तो उसकी भी स्वीटनेस इसमें आ जाती है। तो चलिए हमने इसे लगातार चलाते हुए पका लिया है और फाइनली ये मावे की तरह हो चुका है। अब दोस्तों इसमें हमें एक चीज़ और डालनी है जिससे ये बर्फ़ी ज़बरदस्त बनेगी। तो मैंने यहाँ पर लिया है वन टेबल स्पून देसी घी। देसी घी डालने से एक तो ये बर्फ़ी बहुत ही क्रीमी, बहुत ही सॉफ्ट और स्वादिष्ट बनेगी और साथ ही दोस्तों अगर दूध में फ़ैट कम है ना तो उसकी कमी भी ये पूरी करता है। तो घी डालने के बाद इसे अच्छे से भून लीजिए तब तक जब तक ये कढ़ाई को छोड़ने ना लगे। जैसे ये कढ़ाई को छोड़ने लगेगी इसका मतलब आप समझ जाइएगा कि ये जो मावा बर्फ़ी का बेस है वो रेडी हो चुका है। लेकिन हम इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें एक चीज़ और डालेंगे, वो है इलायची का पाउडर। आप यहाँ पर रोज़ फ्लेवर का एसेंस, केवड़ा वाटर या फिर आपको केसर डालना हो, जो आपको डालना हो आप डाल सकते हैं।
जो भी फ्लेवर की मिठाई आप बनाना चाहते हैं ना, तो अब इस स्टेज में आप इसमें इसेंस, कोको पाउडर या इलायची का पाउडर जो डालना चाहते हैं वो डालिए। अच्छे से मिक्स कीजिए और फिर इसे सेट करने के लिए रखिए। लेकिन ये सेट होगी या नहीं, इसे चेक करने के लिए आपको थोड़ा सा पोर्शन लेना है मिठाई का और इसे उंगलियों पर थोड़ा सा घुमाना है। अगर इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनते हैं, इसका मतलब ये मिठाई सेट हो जाएगी। अब दोस्तों हमने लिया है मिठाई का टिन और इस टिन के बैक साइड पे ही आपको लगाना है देसी घी। जी हाँ, आज हमने बटर पेपर, बेकिंग पेपर कुछ नहीं लिया है और अब हमें मिठाई का बेस इसके ऊपर डाल देना है। हमने टिन के पीछे हिस्से में क्यों लगाया है, इसे क्यों सेट कर रहे हैं, क्योंकि इसे कट करने में, इसे निकालने में उतनी ही ज़्यादा आसानी होती है। तो आप इसी तरीके से प्लेट में, थाली में या फिर कोई केक टिन में इसे सेट कीजिए, इवनली फैलाइए और ये देखिए मक्खन की तरह हमारी ये barfi का बेस बना है। इसे हमें अच्छे से सेट करने के लिए रखना है पंखे के नीचे छः से सात घंटे के लिए, या फिर आप फ्रिज में दो घंटे के लिए रख सकते हैं। जैसे ये ठंडी होगी हमें इसे कट करना है और जैसे ही मैं कट कर रही हूँ आप देख सकते हैं बिल्कुल मक्खन की तरह सॉफ्ट बनी है। इसमें बिल्कुल भी दाने नहीं आए हैं और बिल्कुल हलवाई जैसी ये हमारी सुपर टेस्टी मावा barfi बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखिए, अब यहाँ पर आप पीसेस छोटे बड़े जैसे आपको करना है कर सकते हैं। हमने थोड़े बड़े साइज़ के पीसेस किए हैं ताकि दिखने में ज़्यादा सुंदर लगे। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली हमने इसे कट कर लिया है और निकालने में कितनी ज़्यादा आसानी हुई है। इसीलिए मैंने ये ट्रिक इस्तेमाल की कि टिन के पीछे ही हमने इसे सेट किया है। और फाइनली जैसे ही हमने ये barfi निकाली है, आप देखिए कितने शानदार पीसेस बने हैं और ऐसा लग रहा है कि बाज़ार की मावा barfi आपके सामने है। बहुत ही शानदार दोस्तों, बहुत आसान है इसे बनाना। कम सामग्री में आप बाज़ार जैसी मिठाई बना सकते हैं। मैं तो कहूँगी बाज़ार जैस बाज़ार से भी ज़्यादा अच्छी बनती है क्योंकि ये बिल्कुल शुद्ध ओरिजिनल चीज़ों से बनती है। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लग रही है। इसे तोड़ कर दिखाते हैं ताकि आपको पता चले कि इसका टेक्सचर कैसा है। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया। तो इसे बनाने के लिए आपको ना तो ज़्यादा मेहनत करनी है और ना ही ज़्यादा सामग्री, लेकिन फिर भी आप घर पर बहुत ही टेस्टी मिठाई बना सकते हैं जो बहुत ही क्रीमी और सॉफ्ट है। चलिए आपको दिखाते हैं इसका टेक्सचर कैसा है। ये देखिए दोस्तों, कितनी सॉफ्ट है, मुंह में जाते ही घुल जाती है। तो इसे बनाइएगा ज़रूर इस राखी पर और कैसे बनी हमें ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।